हेलो दोस्तों, Car Duniya से मैं विनी एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं Hyundai Venue SX variant के नए ये सुपरविजन क्लस्टर जो कि पहले सिर्फ टॉप एंड में आता था, अब ये एस एक्स वेरिएंट में भी आने लगा है। इसमें क्या-क्या आते हैं फीचर्स, तो हमारे इस वीडियो में बने रहिए। मैं आज आपको दिखाऊंगा इसके Instrument Panel पे ये जितनी भी इंफॉर्मेशन आप चेक कर रहे हैं, इनका क्या मतलब है और ये कैसे आपको बेनिफिट दे सकती हैं। सबसे पहले आपको बता दूं क्या रिसेंट चेंजेस हुए हैं। पहले दोस्तों इसमें Instrument Panel का डिज़ाइन कुछ इस तरीके का था जिसमें तीन कंपार्टमेंट दे रखे थे, लेकिन आप इसको चेंज करके रिसेंट अपडेट में यहाँ पे देखिए इस तरीके का single compartment based supervision cluster आ गया है। इसको दोस्तों सुपरविजन क्लस्टर हम लोग इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ों को आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं और ये ज़्यादा इंफॉर्मेटिव भी है। तो आज के अपने इस वीडियो में दिखाऊंगा आपको क्या-क्या आएंगी इसमें इंफॉर्मेशन। चलिए सबसे पहले बात करते हैं इसके राइट हैंड साइड से स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये दिया हुआ है इसमें स्पीडोमीटर, नीचे की तरफ फ्यूल गॉज दे रखा है, लेफ्ट हैंड साइड पे देखेंगे तो आरपीएम मीटर दे रखा है। ये पर्टिकुलर वेरिएंट जो है दोस्तों डीजल पे है, इसलिए इसमें सिक्स की यूनिट है, यानी छः हज़ार आरपीएम तक डीजल इंजन आता है। पेट्रोल लेते तो यहाँ पे एट हो जाता है, यानी पेट्रोल इंजन आठ हज़ार आरपीएम तक आपको मिलेगा। तो पेट्रोल पे यहाँ पे सिर्फ आपको एट दिखेगा। बाकी ये देखिए इंजन टेम्परेचर दिया हुआ है। सेंटर में बात करेंगे तो इसमें आपको एक एमआईडी यानी मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले मिल जाएगा। ये काफ़ी इंफॉर्मेटिव है और इस पे यहाँ पे स्टीयरिंग पे जब आप चेक करेंगे तो ये तीन बटन्स दे रखे हैं जो कि कंट्रोल करते हैं इसके एमआईडी को। चलिए देखते हैं क्या-क्या इंफॉर्मेशन आती हैं। तो ये जो बटन है इससे स्विच होंगी। सबसे पहले आपको बता दूं अभी क्या दिख रहा है, तो टॉप पे यहाँ पे आएगा डिस्टेंस टू एम्प्टी, फ्यूल के हिसाब से बताएगा कितनी दूर तक गाड़ी जा सकती है। इसके बाद देखिए ड्राइव इन्फो लिखा हुआ है, तो इसमें पहली यूनिट जो आप देख रहे हैं ये इसका ट्रिप मीटर है, यानी लास्ट रीसेट से कितनी दूर तक ये गाड़ी चली है वो दिखाएगा। उसके नीचे जो है यहाँ पे किलोमीटर पर आवर, ये हो गया दोस्तों एवरेज स्पीड यहाँ पे शो करता है। यानी एवरेज स्पीड का मतलब हो गया कहीं पे स्पीड आपकी ट्वेंटी होती है, कहीं पे फिफ्टी है, कहीं पे सिक्सटी है, तो लास्ट रीसेट से क्या एवरेज स्पीड निकल के आ रही है वो यहाँ पे शो करेगा। और लास्ट लाइन जो आप ये देख रहे हैं इसमें आपको मिल जाएगा इंजन रनिंग टाइम, कितनी देर तक गाड़ी का इंजन स्टार्ट रहा है, चाहे वो गाड़ी खड़ी रही हो या फिर चलती रही हो, यहाँ पे ये आपको टाइम बताता रहेगा इंजन स्टार्ट टाइम कितनी देर तक रहा है। बाकी यहाँ पे इस तरफ देखेंगे तो ये देखिए थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस लिखा हुआ है, ये आउटसाइड टेम्परेचर बता रहा है और इस साइड पे टोटल कार कितनी चली है वो दिखा रहा है। चलिए अब इन्फॉर्मेशन चेंज करते हैं स्टीयरिंग से और देखते हैं। देखिए अगला पार्ट आया इसमें एक्यूमुलेटेड इन्फॉर्मेशन का। सारी इन्फॉर्मेशन वैसे ही हैं, बस यहाँ पे दो हो गई, एक ड्राइव इन्फो और एक एक्यूमुलेटेड इन्फॉर्मेशन। देखिए उसमें भी सारी यूनिट सेम आ रही हैं। और दोस्तों यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन को रीसेट कर सकते हैं, जैसे कि अगर मैं इसको जीरो प्लस करे रहूँगा तो देखिएगा ये इन्फॉर्मेशन देखिए सारी रीसेट हो गई, यानी ज़ीरो हो गई। इसके बाद अब आ जाते हैं अगली यूनिट्स पे, तो देखिए यहाँ पे फ्यूल इकोनॉमी बता रहा है ज़ीरो, टेन, ट्वेंटी, थर्टी, ये इंस्टेंट माइलेज के बार दिखाएगा और इन सब का जो एवरेज बन के आएगा वो ऊपर किलोमीटर बताएगा कि यानी कितनी गाड़ी चली है, किलोमीटर पर लीटर ये दिखा रहा है। हम लोग नॉर्मली एवरेज जो है यही चेक करते हैं, इंस्टेंट माइलेज हम लोग नॉर्मली नहीं देखते हैं। बाकी फिर और इंफॉर्मेशन को चेंज करते हैं तो दोस्तों देखिए डिजिटल स्पीड भी आ गई, यानी एक तो आप मीटर से स्पीड देख सकते हो, यहाँ पे डिजिटली भी स्पीड को आप चेक कर सकते हैं। चलिए और अब ये वापस आ गया। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए एक बटन इधर दिया हुआ है, इसको जब आप प्रेस करेंगे तो ये देखिए यूज़र सेटिंग पार्ट में चला जाएगा और यहाँ पे आप काफ़ी सारी चीज़ों को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तभी देखिए इसका नाम दिया हुआ है सुपरविजन क्लस्टर। तो यहाँ पे हम बात करते हैं एक एक चीज़ की, तो देखिए सबसे पहले इन्फॉर्मेशन आ रही है डोर। इसमें जब अंदर जाने के लिए आप ओके प्रेस करिए, जब अंदर जाएंगे तो देखिए इसमें दिखेगा ऑटो लॉक। ऑटो लॉक क्या है, अगेन अंदर जाने के लिए मैं ओके प्रेस करता हूं और इसमें देखिए लिखा हुआ है एनेबल ऑन स्पीड, यानी डोर के जो लॉक्स होते हैं दोस्तों ये जैसे 20 की स्पीड क्रॉस करेगी तो ये अपने आप बंद हो जाएंगे अगर आपने इस पर टिक करा हुआ है। नीचे की तरफ करके अगर हम ओके कर देंगे तो ये अब नहीं करेंगे, यानी लॉक्स अगर खुले हैं तो वो खुले ही रहेंगे। तो ये अच्छी चीज़ है, इसको मैं इनेबल रखता हूँ। बैक चले जाते हैं और अनलॉक, कब ये अनलॉक हो, जैसे ही गाड़ी को आप बंद करेंगे और चाबी निकालेंगे उस वक्त इसके डोर के लॉक्स अपने आप खुल जाएं। उसके लिए आपको ऑप्शन चूज़ करना है की आउट पे और ऑफ कर देंगे तो आपको मैनुअली इनको अनलॉक करना होगा। चलिए बढ़ते हैं और चीज़ों की तरफ, वापस बैक जाते हैं और देखते हैं। यहाँ पे देखिए लाइट्स दी हुई है। सबसे पहला ऑप्शन है वन टच टर्न इंडिकेटर। दोस्तों इसमें लेन चेंज इंडिकेटर आता है, आप हल्का सा टच करिए, देखिए फ्लैशेस ब्लिंक करेंगे। इनकी ब्लिंकर्स को आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं थ्री, फाइव और सेवन पे, तो ये आपके हिसाब से है। बाकी हेड लैम्प डिले दे रखा है ऑटो मोड पे, इसमें ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स आते हैं। इसको अगर आपने ऑटो मोड पे रखा हुआ है और आप गाड़ी को लॉक कर देते हैं तो हेडलैम्प 30 सेकंड्स तक जलते रहेंगे, उसके बाद ये बंद हो जाएंगे। ये फीचर आप नहीं रखना चाहते हैं तो इसमें आपको ओके करके अनटिक करना होगा, तो ये ऑफ हो जाएगा। वापस मैं टिक कर देता हूँ, ये भी एक अच्छा फीचर है। बाकी चलते हैं बैक में और देखते हैं दोस्तों, इसमें सर्विस इंटरवल्स भी मिलते हैं, यानी अगर आपने इसमें सर्विस इंटरवल्स को सेट कर दिया है, देखते हैं जैसे कि मान लीजिए मैंने सेट कर दिया इसको, मान लीजिए मैं 1000 किलोमीटर पे सर्विस करानी है तो इसको 1000 पे कर दीजिए। इधर आ जाते हैं, नीचे आ गए और मुझे सर्विस करानी है मान लीजिए दो महीने में, तो इसको आप टू मंथ्स सेलेक्ट कर दीजिए और यहाँ पे सेव कर दीजिए। तो ये इंटरवल्स दोस्तों सेट हो गए। जैसे ही गाड़ी एक हज़ार किलोमीटर या दो महीने आएंगे तो उस हिसाब से आपको यहाँ पे रिमाइंड करा देगी। तो काफ़ी अच्छा फीचर है। सर्विस अगर आप कराना भूल जाते हैं तो ये आपको रिमाइंडर दे देगा, तो सर्विस इंटरवल्स भी इसमें मिल जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे अदर फीचर्स में चेक करते हैं। ये देखिए इसमें फ्यूल इकोनॉमी ऑटो रीसेट लिखा हुआ है, यानी जो मैं आपको माइलेज दिखा रहा था, एवरेज गाड़ी का चेक करा रहा था, वो कब रीसेट हो। एक तो आपने यहाँ से जब प्रेस करेंगे तो भी रीसेट हो जाएगा, जो मैनुअल हो गया। अगर आप चाहते हैं जब भी गाड़ी का इग्निशन आप ऑफ कर दें, यानी आफ्टर इग्निशन, तो ये रीसेट हो जाए। जब आप दोबारा इग्निशन को ऑन करेंगे तो रीसेट मिलेगी आपको। या आफ्टर रिफ्यूलिंग, जब भी आप इसका फ्यूल कैप ओपन करेंगे उसके बाद भी ये अपने आप रीसेट हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना, या फिर ऑफ कर देंगे तो अपने आप रीसेट नहीं होगा, आपको यहाँ से मैनुअली ओके करके करना होगा। तो ये भी एक फीचर हो गया इसमें फ्यूल इकोनॉमी का। बाकी आ जाते हैं फ्यूल इकोनॉमी यूनिट्स। अब देखिए यहाँ पे किलोमीटर पर लीटर, हम लोग नॉर्मली दोस्तों इसी यूनिट को चेक करते हैं। बाकी एक ऑप्शन और आता है लीटर पर हंड्रेड किलोमीटर, यानी सौ किलोमीटर में कितने लीटर लगे उस पर भी आप इसको सेट कर सकते हैं। तो मैं किलोमीटर पर लीटर पर रखता हूँ। टेम्परेचर यूनिट पे आते हैं, अभी मैंने आपको दिखाया नीचे दिख रहा है थर्टी सेवन डिग्री सेंटीग्रेड, तो यहाँ पे आप इसको फ़ारेनहाइट में भी दोस्तों कर सकते हैं। लेकिन जब फ़ारेनहाइट में करेंगे तो देखिए यहाँ पे भी फ़ारेनहाइट पे हो जाएगा। और दोस्तों इसमें ऑटोमेटिक एसी आता है, तो इसकी जो टेम्परेचर यूनिट है ये देखिए ये भी फ़ारेनहाइट में हो गई, तो यानी दोनों यूनिट चेंज हो जाएंगी, इधर भी चेंज हो जाएगी और इधर भी चेंज हो जाएगी। तो नॉर्मली हम लोग की हैबिट है इसको सेंटीग्रेड या सेल्सियस कुछ भी कह सकते हैं, उस पर रख देता हूँ वापस अपनी जगह पे, बैक चलते हैं। तो ये सारी इतने फीचर्स मिल गए। अदर फीचर्स में अब आते हैं लैंग्वेज में, तो यहाँ पे इंग्लिश एंड कोरियन लैंग्वेज दो दी हुई हैं। और जो भी इंफॉर्मेशन आपने यहाँ पे चेंजेस करे हैं उसको फैक्ट्री रीसेट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसको येस कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सारी यूज़र सेटिंग पार्ट्स है जो कि आप अपने हिसाब से इसमें कस्टमाइज़ कर सकते हैं। बाकी जो भी डोर ओपन करेंगे देखिए उसका यहाँ पे इंडिकेशन आ जाएगा, और अगर मैं इसकी सनरूफ ओपन करूँगा तो उसका इंडिकेशन भी ये दिखाएगा। ये देखिए सनरूफ ओपन है इस समय, और ये देखिए इसका इंडिकेशन यहाँ पे शो कर रहा है कि ये ओपन रह गई है। तो इस तरीके से इसमें आपको अलर्ट्स भी मिल जाएंगे। तो दोस्तों हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। पसंद आया तो दोस्तों Like & Share जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो जल्दी से Car Duniya channel को Subscribe कर लीजिए ताकि आपको ऐसे और वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिल जाएं।